नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
देश में कोरोना के जल्द टीकाकरण की शुरुआत होने की खबर के बीच चार राज्यों ने केंद्र सरकार की चिंता बढ़ा दी है। बता दें, केंद्र सरकार ने राज्यों को कोरोना संक्रमण को कम करने के लिए जरूरी कदम उठाने का निर्देश दिया है और चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि अगर जल्द काबू नहीं पाया गया तो संक्रमण बढ़ सकता है। बता दें, इन चार राज्यों में महाराष्ट्र, केरल, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल शामिल हैं, जहां कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने इन राज्यों को कम एवं घटती जांच दर की ओर ध्यान आकृष्ट कराने के लिए लिखे पत्र में कहा है कि इस समय कोई भी लचर रवैया संक्रमण के प्रसार को रोकने में हमारी सामूहिक कार्रवाई के नतीजों को निष्फल कर सकता है। मौसम विभाग के अनुसार 10 जनवरी तक बादल छाए रहने का अनुमान है। इसके बाद तापमान में और गिरावट हो सकती है, जिससे 12 जनवरी और इसके बाद सर्दी और बढ़ेगी। इसको लेकर लोगों को अलर्ट भी किया गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि 10 जनवरी तक रांची सहित आसपास के क्षेत्रों में बादल छाए रहेंगे। इतना ही नहीं, कुछ इलाकों में बारिश तो कुछ में हल्की फुल्की बूंदाबांदी भी होने के असर है। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren का काफिला रोके जाने के मामले का मुख्य आरोपी भैरव सिंह ने गुरुवार को कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। बता दें, कोर्ट ने भैरव सिंह को सात दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया है। इससे पूर्व रांची की अदालत में आत्मसमर्पण करने पहुंचे भैरव सिंह के आने पर यहां कुछ देर तक हंगामा होता रहा। इस क्रम में वकील और पुलिस के बीच तनातनी की स्थिति बन गई। बता दें, रांची पुलिस भैरव को हिरासत में लेकर अपने साथ ले जाना चाह रही थी, लेकिन वकीलों का कहना था कि अभियुक्त ने जब कोर्ट में सरेंडर किया है तो पुलिस उसे हिरासत में नहीं ले सकती। झारखंड में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा की बढ़ेगी तारीख। झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा की तारीख बढ़ सकती है। बता दें, राज्य सरकार ने हस्तक्षेप कर झारखंड एकेडमिक काउंसिल को तारीख बढ़ाने को कहा है। कोरोना के कारण न सिर्फ पठन पाठन का कार्य प्रभावित हुआ है, बल्कि कम समय में परीक्षा आयोजित करना भी चुनौती है। ऐसे में स्कूल संगठनों ने भी तारीख में बदलाव की मांग की है। बता दें, इस बीच ऐसी संभावना जताई जा रही है कि परीक्षा अप्रैल में आयोजित की जा सकती है। आपको बता दें कि जैक ने मैट्रिक एवं इंटर की परीक्षा की तिथि 9 मार्च से घोषित की है। पंचायत सचिव की नियुक्ति मामले में आठ हफ्ते में ले निर्णय, हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट ने पंचायत सचिव की नियुक्ति मामले में सरकार को आठ सप्ताह के अंदर उचित निर्णय लेकर आदेश पारित करने का निर्देश दिया है। बता दें, जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की अदालत ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को सोनी कुमारी के मामले में हाई कोर्ट के तीन सदस्यीय पीठ की ओर से दिए फैसले के आधार पर निर्णय लेने का निर्देश दिया है। सोनी कुमारी के मामले में यह स्पष्ट किया गया है कि पंचायत सचिव की नियुक्ति मामले में गैर अनुसूचित जिलों में नियुक्ति प्रक्रिया पर किसी प्रकार की रोक नहीं लगाई गई है।
झारखंड में सरकारी नौकरी के लिए अब होगी संयुक्त परीक्षा, नई नियमावली। झारखंड कैबिनेट में बुधवार को दो महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। बता दें, पहला, झारखंड ने केंद्र और आरबीआई के साथ बिजली खरीद में भुगतान सुरक्षा के लिए 2017 में हुए त्रिपक्षीय समझौते से बाहर निकलने का फैसला लिया है। साथ ही पहली बार झारखंड कंबाइंड एग्जामिनेशन रूल्स 2021 को भी मंजूरी दी गई है। बता दें, अब इसके आधार पर जेपीएससी परीक्षाओं का कैलेंडर जारी करेगा और राज्य में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। कार्यकाल खत्म होने के बाद भी मुखिया छह माह तक रहेंगे पंचायत प्रधान। पाँच साल का कार्यकाल समाप्त होने के बाद भी मुखिया अगले छह माह तक या अगले चुनाव होने तक ग्राम पंचायतों के प्रधान रहेंगे। बता दें, उनका पद नाम प्रधान कार्यकारी समिति ग्राम पंचायत रहेगा। हालांकि निर्वाचित ग्राम पंचायतों का विघटन कर दिया जाएगा। उस स्थान पर गठित होने वाली कार्यकारी समिति के अध्यक्ष विघटन से पहले मुखिया रहे व्यक्ति ही होंगे। प्रखंड स्तर पर पंचायत समिति और जिला परिषदों के विघटन के बाद भी यही व्यवस्था रहेगी। झारखंड सरकार ने यह फैसला लिया है। झारखंड में टीकाकरण अभियान के लिए एक करोड़ लोग चिन्हित। झारखंड की Hemant Soren सरकार ने कोरोना वायरस टीकाकरण अभियान एवं कोल्ड चेन मैनेजमेंट की चल रही तैयारियों के अधिकारियों के साथ समीक्षा की। बता दें, इस दौरान राज्य में कोरोना वायरस टीकाकरण अभियान के लिए लगभग निन्यानवे लाख नवासी हजार लोगों को चिन्हित किया गया है। इसके तहत पहले चरण में डेढ़ लाख हेल्थ केयर वर्कर्स और दो लाख फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगाया जाएगा। झारखंड में एक सौ पंचानवे नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से 102, बोकारो से सात, चतरा एक, देवघर एक, धनबाद बाईस, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम सोलह, गोड्डा दो, गुमला एक, हजारीबाग चार, जामताड़ा एक, खूंटी दो, कोडरमा एक, लातेहार दो, लोहरदगा तीन, पलामू दस, रामगढ़ छः, सरायकेला एक व सिमडेगा एक, पश्चिमी सिंहभूम से नौ मरीज मिले हैं। बता दें, राज्य में एक की मौत हुई है जो गुमला जिला से शामिल है। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार इकतालीस है, वहीं एक्टिव केस चौदह सौ अड़तालीस है। भारत में अठारह हज़ार चौरानवे नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख पचास हज़ार छः सौ छः है, वहीं भारत में एक्टिव केस दो लाख बाईस हज़ार चार सौ सोलह है। बर्ड फ्लू के खौफ से आधी हुई चिकन की बिक्री। देश के चार राज्यों में बर्ड फ्लू की दस्तक का असर झारखंड की राजधानी रांची के चिकन बाजार पर भी दिख रहा है। बता दें, शहर के चिकन विक्रेता इससे काफ़ी परेशान हैं। व्यापारियों का कहना है कि अगर जल्द ही बर्ड फ्लू पर काबू नहीं पाया गया तो कारोबारी इस सीजन में बड़ा नुकसान होगा। वहीं दूसरी तरफ शहर में फ्लू को लेकर अफवाहों का बाजार गर्म है। इसका सीधा असर बाजार पर दिख रहा है। शहर में चिकन के औसत खपत आधी हो गई है। ऐसे में सप्लायर और थोक विक्रेता भी परेशान हैं।
झारखंड के तिरसठ हजार पुलिसकर्मियों ने शुरू किया अभियान हमारा छुट्टी। झारखंड के तिरसठ हजार पुलिसकर्मी पूरे प्रदेश में क्षतिपूर्ति अवकाश काटकर एक माह का वेतन दिए जाने का विरोध कर रहे हैं। बता दें, विरोध स्वरूप इन पुलिसकर्मियों ने एक अभियान शुरू किया है, जिसका नाम दिया है अभियान हमारा छुट्टी। दो जनवरी से शुरू हुए इस अभियान का समापन बारह जनवरी को होगा। इस अवधि में पूरे प्रदेश के पुलिसकर्मी अभियान हमारा छुट्टी का पर्चा भरेंगे। इसे तेरह जनवरी को झारखंड पुलिस मेस एसोसिएशन के प्रांतीय कार्यालय में जमा करेंगे। मनरेगा में झारखंड को मानव दिवस सृजन में देश में मिला दूसरा स्थान। कोरोना काल की विपरीत परिस्थिति के बावजूद महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम के तहत लोगों को अस्थायी आजीविका मुहैया कराने में झारखंड ने बड़ी उपलब्धि हासिल की है। बता दें, बीते आठ माह में ही झारखंड में 890 लाख मानव दिवस का सृजन हो चुका है, जो कि इस वित्तीय वर्ष के लिए तय लक्ष्य 900 लाख मानव दिवस के काफ़ी करीब है। उपलब्धि से उत्साहित झारखंड ने 12.5 लाख मानव दिवस के नए लक्ष्य के लिए भारत सरकार से अनुरोध किया है। बता दें, आठ लाख से अधिक मानव दिवस का सृजन कर झारखंड गुरुवार को पूरे देश में दूसरे स्थान पर पहुँच गया है। वहीं पहले पायदान पर हरियाणा रहा है। रूस के बदले एचईसी करेगी पनडुब्बी के लिए फोर्जिंग। भारतीय नौसेना ने पनडुब्बी की फोर्जिंग के लिए एचईसी का चयन किया है। पहले यह काम रूस द्वारा करवाया जाता था, लेकिन अब एचईसी करेगा। इस तरह से एचईसी की गुणवत्ता की विश्वसनीयता पर एक और मुहर लगा है। वहीं दूसरी तरफ एचईसी को इस तरह की परियोजनाओं से आत्मनिर्भर होने में मदद मिलेगा। वर्क ऑर्डर्स 370 करोड़ रुपए का है। राज्यपाल, मुख्यमंत्री सहित झारखंड में 50 लाख परिवारों के दरवाजे पर पहुंचेंगे कार्यकर्ता। श्री राम जन्मभूमि निधि संग्रह अभियान को लेकर झारखंड सहित पूरे देश में उत्साह है। बता दें, इस अभियान के तहत लोगों के घरों तक पहुँचने के लिए झारखंड में चालीस हजार टोलियाँ बनाई गई है। दो लाख कार्यकर्ताओं ने समय देने का निर्णय लिया है। विश्व हिंदू परिषद के 600 से अधिक कार्यकर्ताओं ने चौवालीस दिनों तक पूरा समय देने की सहमति दी है। इस अभियान में लगे टोली के सदस्य राज्यपाल, मुख्यमंत्री व मंत्री से लेकर राज्य के 50 लाख परिवारों के दरवाजे पर आर्थिक सहयोग लेने के लिए पहुंचेंगे। मंत्री मिथिलेश ठाकुर करेंगे मिथिला पंचांग का लोकार्पण। विद्यापति स्मारक समिति के वार्षिक मिथिला पंचांग का लोकार्पण 24 जनवरी को दोपहर तीन बजे किया जाएगा। बता दें, पंचांग का लोकार्पण झारखंड सरकार के जल संसाधन मंत्री मिथिलेश ठाकुर करेंगे। मुख्य अतिथि के रूप में झामुमो विधायक मथुरा प्रसाद महतो और व्यवसायी नवीन झा विशेष तौर पर उपस्थित रहेंगे।
किसानों के हित में कृषि बिल वापस ले केंद्र सरकार। केंद्रीय कृषि कानून बिल के खिलाफ जिला कांग्रेस कमेटी के सदस्यों ने गुरुवार को मशाल जुलूस निकाला। इसके बाद वीर कुंवर सिंह चौक पर नुक्कड़ सभा आयोजित की गई। सभा को संबोधित करते हुए सूबे के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि नरेंद्र मोदी की सरकार किसानों के हित में कृषि कानून वापस ले। उन्होंने कहा कि यह किसानों के लिए काला कानून है, जिसके लिए किसान आंदोलित हैं। बादल ने कहा कि अगर 30 जनवरी के पहले इस बिल को वापस नहीं लिया गया तो झारखंड से दूसरे हुल का बिगुल फूका जाएगा। शहरी क्षेत्र में दस हजार और ग्रामीण में पाँच हजार से अधिक बिजली बिल होने पर कार्रवाई। रांची के शहरी क्षेत्र में दस हजार रुपये और ग्रामीण क्षेत्र में पाँच हजार रुपये से ऊपर बिजली बिल बकाया होने पर लोगों के कनेक्शन काट दिए जाएंगे। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के महाप्रबंधक सह मुख्य अभियंता पीके श्रीवास्तव ने गुरुवार को सभी विद्युत कार्यपालक अभियंता को निर्देश दिया है कि शहरी क्षेत्र में दस हजार रुपये और ग्रामीण क्षेत्र में पाँच हजार रुपये से ऊपर बिजली बिल बकाया लोगों से वसूली करने को कहा है। साथ ही लोगों को किस्तों में भुगतान करने की सुविधा भी दी जाए। इसके बाद भी बिजली बिल का भुगतान लोगों के द्वारा नहीं किया जाता तो उनका कनेक्शन काट दिया जाए। बता दें, यह कार्रवाई शुक्रवार से शुरू करने को कहा गया है। मुख्यमंत्री के काफिले पर हमला मामले में अब तक चौंतीस गिरफ्तार। मुख्यमंत्री Hemant Soren के काफिले पर हमला करने की कोशिश मामले में गुरुवार तक कुल चौंतीस लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इसमें सात नाबालिग को बाल सुधार गृह भेजा गया है, जबकि एक गिरफ्तार आरोपी कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। बुधवार को 26 लोगों को जेल भेजा गया था। सीएम ने सुनी जनता की फरियाद। मुख्यमंत्री Hemant Soren से गुरुवार को आम लोगों ने मुलाकात कर अपनी अपनी समस्याओं से अवगत कराया। मुख्यमंत्री ने बारी बारी से लोगों की समस्याओं को सुना। उन्होंने फरियादियों को उनकी समस्याओं के निराकरण की दिशा में यथोचित कार्रवाई का आश्वासन दिया। झारखंड में आज सभी 24 जिलों में ड्राई रन। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कोविड नाइन्टीन टीकाकरण एवं शीत श्रृंखला प्रबंधन की चल रही तैयारियों की अधिकारियों के साथ समीक्षा की। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना टीकाकरण के सफल क्रियान्वयन के लिए समय पूर्व पूरी व्यवस्था दुरुस्त कर ली जाए। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने मुख्यमंत्री को अवगत कराया कि 8 जनवरी को राज्य के सभी जिलों में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण को लेकर ड्राई रन का आयोजन किया जाएगा। इससे पहले भी राज्य के छह जिलों के 375 वेंटिलेटर्स को चिन्हित कर कोरोना टीकाकरण का सफल ड्राई रन किया जा चुका है। किसानों की समस्या जानने के लिए रुका कृषि मंत्री का काफिला। रामगढ़ जिला के दुलमी प्रखंड अंतर्गत कुल्ही चौक पर गुरुवार को अचानक कृषि मंत्री का काफिला रुक गया। बता दें, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख खुद ही किसानों का हाल जाना। उन्होंने सब्जी विक्रेताओं से वर्तमान स्थिति के बारे में भी जानकारी ली। बता दें, कृषि मंत्री रांची से जरमुंडी जा रहे थे। वे कुल्ही चौक में कुछ पल के लिए रुके और कांग्रेसी कार्यकर्ताओं से मिले। धन्यवाद।